पिछले कुछ दिनों से जो गटनकम विधान सभा के अंदर चल रहा है उस सारे गटनकरम की जानकारी महामहिम राज़पाल महोदे जी को हमने दी है और खास्तोर से जिस तरह से विधान सभा के अध्यक्ष महोदे जी ने विपक्ष के साथ बैवार किया है और जो रुखा पनाया है उस संदर में आमने जानकारी दी है अग्यारम कर दिटृति हमाचल प्धेस मिधान सभा में जो 2017 जो कट्मोशन पर चर्च होने के बात मंत्री विभाग का उत्तर दे उसके बात कट्मोशन पर वोटिंग होती है और वोटिंग के सबाए कर वाइस वोटिंग ओपोजिशन वालों को कर्वेंसिंग ना लगे और हमने उसी के लिए आग्रे किया था लेकिन दो बार आग्रे करने के बावजूद भी हमारी बात को नहीं सुना गया हॉस को एर्जॉन कर दिया गया और ऐसी सूरत में जब सारी चीजों को लेकर के हम अध्याश मोदे जी से मिलने के लिए सारे विधायक जा रहे थे तो मार्शल खड़े कर दिये और मार्शल खड़े करके विधायकों के साथ जो जिस परकार से बेवार हुआ है जखके मुक्य हुई विधायक गायल हुई है गायल हुए है गले से पकड़ लिया विधायकों को मार्शल के मादियों से यह आज तक हिमाचल प्रदेश की विधान सबके अंदर कभी नहीं हुआ और उसके बाद जब हम उनको मिलने के लिए उनके आफिस में प्रवेश किये तो अधेक्स मोदे मुकर जाते हैं कहते हैं कि हमने तो आदेश किये ही नहीं है मार्शल किषने लगाए और जो स्क्राइब इन चार्ज है वो बोलता है कि हमको स्पीकर साब क्या देश है तो यह सब दुर्भाग्य फून पर स्थिती है और दूसरी बात में इस बात को लेकर के जरूर कहना चाहता हूं जो घटना कम घटित हुआ है इमाचल प्रदेश मे राजय सबा के चुनाप के परिणाम आने के पश्चा भारती जनता पार्टी के हमारे जो प्रत्याशी थे हर्श महाजन जी वो जीते हैं और सरकार बहुत बड़े बहुमत में थी उसके बावजूद ही जीते हैं और सभाविक रूप से जो जीतने के जो सारी चीज़ें अगर हम देखे हैं तो वर्तमान में कॉंग्रेस की सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है यहीं मैं कहना चाहता हूं और वो अभी जो जानकारी हमने इस अंदर में खासतोर से जो गटना करम घटित गुआ पिछले दिनों में उसके बारे में अपनी जानकारी ज हैं कि जिस परकार से वेवार विधान सबाद एक्ष का है वो हमारे विधायकों को सस्पेंट कर सकते हैं ताकि कॉंपर्टिवली बजट को पारिद किया जा सके यह भी एक अशंका है जो हम जाहिद कर रहे हैं और इसके अलाबा मुझे यह भी मालूम पड़ा कि कॉंग्रेस के कुछ विधायकों को नोटिस दिये हैं जो जिन उन्हें वोट दिया है और उनको नोटिस दे करके कि आपके ओपर जो हमारा देड़ बज़े का समयता है कि यह उसमें तो उसमें जो डिफेक्शन लॉव है जो एंटी डिफेक्शन लॉव है उस पर उनने कहा है कि आपके खिलाब कारवाई क्यों न की जाए अपना प्रस्ट प्रस्टूत करने के लिए उनको डेड़ बज़े बुलाए गया है तो उनको सस्पेंट करने की उनकी और से जो मनशा जाहिर की जारी है वो भी एक संभावना है और ऐसे में बहुत सारी चीज़ों को वो करने जा रहे हैं जोग की नियम के मताविक नहीं है राज्य सभा में नंबर वन विप जारी नहीं होता है विप जारी किया कांग्रिस ने दूसरी बात राज्य सभा में कोई क्रॉस वोटिंग होती है तो उसमें वो इन्वैलिट नहीं होता है उसके लिए तो इलेक्शन कमिशन ने क्लियर ग और उसके बाद अब जब इसमें जो है वो दल बदल कानून का कोई रोल ही नहीं है उसके बावजूद भी विदायकों को प्रताडित करके तंग करके उनको परिशान करके इस परकार के कारवाई करने की दिशा में वो आगे बढ़ रहे हैं और मैं समझता हूँ ये उनकी बु जासे नहीं अपने कारून से संकट में इतने ही कितने विधायक है सर्थ आप लोगों की तच में हैं जो चेक जनों ने क्रॉस वोटिंग कि उनके अलावा भी कितने नंबर जैके इन सारी चीज़ों को ना पहले बिदेशन नहीं मिलता है तो अगला करने के बाद पार्टिक नितितों के साथ चाचा करने के बाद रहे होता है बजट पर अगरे डिविजन मंगा जाता है तो वह वही होता है झाल